गुड मॉर्निंग, मैं योग गुरु Devang Shah आप सबको आज WEIGHT LOSS किस तरह किया जाए उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। WEIGHT LOSS करने के लिए बहुत सारे डाइट हमने आज देखे हैं। जैसे पहले मेरे आगे की वीडियो में मैंने बताया था कि सिर्फ दो टाइम खाना खा के भी आप WEIGHT LOSS कर सकते हैं। तो इसमें आपका इंसुलिन सिक्रीशन हम कम करके आपका WEIGHT LOSS करा सकते हैं, लेकिन ये बहुत लंबा प्रोसेस है। बहुत सारे लोग इतना लॉन्ग टाइम पेशेंस नहीं रख सकते। तो आज मैं जिस डाइट के बारे में बात करने वाला हूँ वो जिनको इंस्टेंट तीन चार महीने में दस बारह पंद्रह किलो WEIGHT LOSS करना है उनके लिए ही ये डाइट है। तो अगर आपको रिजल्ट चाहिए, फास्ट रिजल्ट चाहिए, तो उसका जो डाइट करना रहेगा वो भी स्ट्रिक्ट रहेगा। तो जिन आज के मीन्स इस तरह की लाइफस्टाइल जो है हमारी, वो लाइफस्टाइल में ज़्यादातर लोग इतनी पेशेंस नहीं रख सकते कि एक साल दो साल आ, सिंपल डाइट करके आप WEIGHT LOSS करें। तो जिनको तीन चार महीने में ही WEIGHT LOSS करना है तो उनके लिए ही ये डाइट प्लान है कि तीन चार महीना आप स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो कीजिए और WEIGHT LOSS कर सकते हैं। जिनको डायबिटीज़ टाइप टू है उनके लिए भी ये डाइट इतना ही इफ़ेक्टिव रहेगा कि जितना आपका इंटेक शुगर लेवल का कम रहेगा तो आप इस डाइट से उसको भी शुगर कंट्रोल कर सकते हैं। तो मेनली जैसे मैंने एक मैसेज में लिखा है कि WEIGHT LOSS करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये सिंपल साइंस है। तो सिंपल साइंस इतना ही है कि जिनको भी WEIGHT LOSS करना है तो उनको कार्बोहाइड्रेट्स के ऊपर कंट्रोल करना रहेगा। जितना आपके फूड में कार्बोहाइड्रेट्स का इंटेक कम रहेगा उतना ही आपकी सिस्टम आपके बॉडी के अंदर रही जो ग्लूकोज है उसको यूज़ करना शुरू कर देगा, क्योंकि यही ग्लूकोज आगे जाके फैट में कन्वर्ट होती है। और कई लोग ऐसे रहते हैं कि हम तो कुछ तला हुआ नहीं खा रहे और बहुत ध्यान रख रहे तो भी हमें वेट गेन होते रहता है। तो उसका कारण यही है कि आप जो कार्ब्स ले रहे जैसे कि रोटी चावल, इसके अंदर जो भी कार्ब्स आता है वो आपके सिस्टम ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करती है और फिर आगे जाके वो फैटी एसिड में ही कन्वर्ट हो जाता है। तो आपने डायरेक्ट कुछ फैट मीन्स जैसे ऑयल ये कुछ नहीं खाए तो भी आपके बॉडी में फैट बना रहता है। तो यही कारण है कि हमें उसके रूट्स तक जाना है और वहाँ से ही कंट्रोल करना है। तो इसके कारण आपको सबसे पहले कार्ब्स के ऊपर कंट्रोल करना रहेगा। जितना आप कार्ब्स के ऊपर कंट्रोल कर लेंगे उतना आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो उसको आयुर्वेद में बोलते हैं शुद्धि क्रिया।
सिस्टम को शुद्ध करना। तो उस सिस्टम को शुद्ध करने के लिए बहुत सारे डाइट में इंटरमिटेंट फास्टिंग भी बताते हैं। Sixteen hours, eighteen hours, twenty hours के तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन लोग फास्टिंग करते हैं। तो ये भी डाइट है। कई लोग टू टाइम खाना जो मैंने पहले बताया तो दो टाइम खाना खा के भी WEIGHT LOSS करते हैं, लेकिन वो लॉन्ग प्रोसेस है, उसमें आपको पेशेंस चाहिए। उसमें भी यही साइंस काम करता है कि आपके इंसुलिन सिक्रीशन को कम किया जाता है और जितना आपका इंसुलिन सिक्रीशन कंट्रोल में रहेगा उतनी आपकी सिस्टम धीरे धीरे आपके बॉडी के अंदर रहे ग्लूकोज को यूज़ करना शुरू करेगी। तो वहाँ आपका शुगर भी कंट्रोल होता है और आपका जो फैट में ग्लूकोज जो फैट में कन्वर्ट होने वाला था वो नहीं होगा। तो ये है। फिर उसके अलावा और एक डाइट है जिसमें सिर्फ प्रोटीन के ऊपर रहने को बोला जाता है कि सिर्फ प्रोटीन के प्रोडक्ट खाइए और, और पूरा दाल चावल रोटी छोड़ दीजिए। तो एक फॉरेन में ये डाइट भी बहुत चल रहा है। फिर कुछ इस तरह के डाइट है वे, वेगन डाइट। तो वेगन डाइट में भी यही कि एनिमल प्रोडक्ट छोड़ के आपको सब लेना है, फ्रूट सूप सलाद ये सब आप उसमें ले सकते हैं। तो इस तरह के भी डाइट है। तो अभी इसमें भी थोड़ा प्रोसेस लॉन्ग रहेगा कि आपको इंस्टेंट रिजल्ट नहीं मिलता है। तो अभी ये जो मैंने आज KT DIET करके जो मैं diet plan आपके पास शेयर करने जा रहा हूँ, ये diet plan में बहुत सिंपल है कि अगर आपको रिजल्ट फास्ट चाहिए तो आपका डाइट भी स्ट्रिक्ट रहेगा। तो फर्स्ट जो स्टार्ट कर रहे उनको सबसे पहले अपने कार्ब्स के ऊपर कंट्रोल करना रहेगा। तो डे वन से अगर हम स्टार्ट करें, अगर आपका जो भी रूटीन है वो रूटीन में अगर आप चेंज लाते हैं तो ही आप WEIGHT LOSS कर पाएंगे। सेवेंटी परसेंट WEIGHT LOSS आपका डाइट से ही होगा, थर्टी टू ट्वेंटी परसेंट आपकी एक्सरसाइज उसमें हेल्प करेगी। अगर आप योगा की इस तरह की एक्सरसाइज करते हैं तो वो हेल्प करेगी कि आपके मसल वीक ना हो और आप फ्लेक्सिबल बने रहे, आपके चेहरे के ऊपर, फेस के ऊपर एक ग्लो बना रहे। तो साथ में योगा प्रैक्टिस भी कीजिए। तो योगा और डाइट फॉलो करके भी मैंने पैंतीस चालीस किलो तक वज़न लोगों का कम करवाया है। तो इसके साथ हम एक हर्बल टी देते हैं। ये जो हर्बल टी का नाम है कायाकल्प। ये कायाकल्प हर्बल टी में बहुत सारी इस तरह की औषधियाँ मिक्स की गई है कि जो आपके मिनरल्स और विटामिन को कम नहीं होने देगी। और इसको स्टेप बाय स्टेप आपके फिफ्टीन फिफ्टीन डेज़ के diet plan को चेंज करेंगे। तो तीन महीना आपको मेरे साथ जुड़े रहना है। अगर तीन महीना आप मेरे साथ इसी diet plan को फॉलो करते जुड़ते हैं तो ये मेरा गारंटी है कि आपका कम से कम तीन महीने में दस किलो तो कम हो ही जाना चाहिए। और अगर आपको और थोड़ा लास्ट फिफ्टीन डेज़ बहुत स्ट्रिक्ट होता है, अगर उसको भी आप ये डाइट फॉलो करते हैं तो आपका पंद्रह से बीस किलो भी weight loss हो सकता है। तो जो ओवर वेट है, ओबेस जिसको हम बोलते हैं, उनके लिए तो ये diet plan बहुत अच्छा है, क्योंकि जब भी आप weight loss करने की सोचते हैं तो पहले तो आपको फिक्स करना चाहिए कि मेरे को weight loss करना है। तो पहले आप स्ट्रिक्ट अपने सेल्फ के साथ आपको स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा और एक टारगेट के साथ आपको weight loss के लिए आना पड़ेगा। अगर आप कोई टारगेट सेट करते हैं, जैसे दो महीना, तीन महीना, चार महीना, तो वो टारगेट लेके आपको उसको डे टू डे फॉलो करना है और एवरी डे वेट चेक करने की हैबिट डालनी है। अगर आप एवरी डे वेट चेक करते हैं तो आपका डाइट आप खुद अच्छे से सेट कर लेंगे। जैसे ही आपका वेट प्लस में जाता है तो समझिए आपने कुछ तो गलत किया है। तो ऐसी चीज़ें दूसरा दोबारा रिपीट ना हो उसका पूरा ध्यान रखना है। अगर आप इस तरह day to day weight check करने की हैबिट डालेंगे तो आपका वेट कंट्रोल हो जाएगा। एक बढ़ने की जो क्रिया है वो वहाँ ही रुक जाएंगी और फिर धीरे धीरे जो आप प्रैक्टिस करेंगे डाइट की और साथ में अगर आप योगा या कोई भी एक्सरसाइज करते हैं, जॉगिंग, वॉकिंग, ये सब आपको हेल्प करेगा आपकी कैलोरी बर्न में। तो weight loss सिंपल साइंस है कि जैसे मैं बहुत सारे लोगों को ये एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप कोई सोसाइटी में रह रहे और ऊपर पानी की टंकी है, ये टंकी को अगर हमने हमको क्लीन करना है तो क्या कर सकते हैं, उसके दो वे है। अगर सोसाइटी में एक सर्कुलर घुमा दिया जाएगी, टंकी को खाली करके सफाई करनी, तो अगर आपके किचन और बाथरूम के जो भी टैप है उसको हम ओपन कर दे तो ये पानी पूरा निकल जाएगा। तो ये पानी निकल गया, वो हमारा एक्सरसाइज है कि ये हमारी एक्सरसाइज के साथ जाएगा। और दूसरा एक वे रहता है कि जहाँ ऊपर पानी में टंकी जो ऊपर है टेरेस में, वो पानी आता कहाँ से, अगर वो कॉक हम बंद कर दें, जो वॉचमैन नॉर्मली कॉक मॉर्निंग में ओपन करते हैं, पानी वहाँ से चढ़ाते हैं, अगर उसको भी हम बंद कर दें तो वो होता है हमारा फूड इनटेक। मतलब मीन्स आने का रास्ता बंद कर दिया जाए और जहाँ से जाने का रास्ता है वो ओपन कर दिया जाए तो weight loss करना एकदम आपको रिजल्ट दिखेगा उसमें हंड्रेड परसेंट के। जैसे फूड के ऊपर आपने कंट्रोल किया तो जो कैलोरीज आप ले रहे थे वो आपने कम कर दी और सेकंड टाइम साइड आपने एक्सरसाइज बढ़ा दी। अगर आप एक्सरसाइज करते तो कैलोरी भी बर्न करेंगे। तो एक साइड से हमने कैलोरी को कम कर दिया और दूसरी साइड जहाँ से वो यूज़ हो सकती, जितनी मैक्सिमम एक्सरसाइज सूर्य नमस्कार जैसे एक्सरसाइज से हम बहुत सारे कैलोरी बर्न कर सकते हैं। तो सूर्य नमस्कार में 800 कैलोरीज आप वन आवर में बर्न कर सकते हैं, जो कोई भी स्पोर्ट्स से भी ज़्यादा रहे। मीन्स आप फुटबॉल खेलो एक घंटा तो भी 600 से ज़्यादा कैलोरी बर्न नहीं होगी, स्विमिंग करेंगे तो 550 से ज़्यादा कैलोरी बर्न नहीं होगी। लेकिन सूर्य नमस्कार आपने अगर एक घंटा कर दिया तो ये दोनों से सबसे ज़्यादा कैलोरी आपकी सूर्य नमस्कार में जा सकती है। तो इस तरह की एक्सरसाइज अगर आप कर सकते हैं तो और आपको रिजल्ट अच्छा मिल सकता है। कई लोग होते हैं तो जो एकदम एजेड है और वेट भी लॉस करना है या एकदम हैवी बॉडी है WEIGHT LOSS करना है तो उनको एक्सरसाइज भी कंफर्ट नहीं होता है इतना सूर्य नमस्कार जैसी एक्सरसाइज, वो सिर्फ वॉक कर सकते हैं। तो वॉक करके आप डाइट कीजिए, क्योंकि डाइट में सेवेंटी परसेंट WEIGHT LOSS होता है और एक्सरसाइज आपको हेल्प करती है। तो डाइट के ऊपर ही आज का ये सेशन है अपना। तो डाइट में जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे डाइट हैं, vegan diet, intermittent fasting, two time meal, दो ही दो ही टाइम आपको खाना है फिक्स टाइम के ऊपर और बाकी खाना नहीं है। तो इस तरह के भी एक फास्टिंग है। और वेग वेगन हो गया, सिर्फ प्रोटीन जो फॉरेन में चल रहा है, सिर्फ प्रोटीन के ऊपर रह के बाकी सब छोड़ देना है। तो इस तरह के भी डाइट है। तो आज मैं जिस डाइट की बात करने वाला हूँ वो आयुर्वेद की ग्रंथों में लिखा हुआ जो diet plan है, जिसको कई बार हमारे स्पिरिचुअल में इसको उपवास के तौर के भी बताया गया है, वही diet plan मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो ग्रंथों में लिखा है कि फलाहार, तो ये फल आहार क्या है कि सिर्फ फल का आहार करना है। तो फल अगर आप लेते तो कोई भी फल नेचर ने डायरेक्टली बनाया हुआ है, उसमें कोई मिक्सिंग नहीं है। तो नेचर की बनाई हुई चीज़ अगर आप डायरेक्टली लेते हो तो उसमें जो फल है, कोई भी फल में फैट कम ही रहता है, तो फैट आपका कम हो जाएगा। विटामिन्स और मिनरल जो हमारी बॉडी को चाहिए वो सब मिनरल्स और विटामिन्स आपको मिलेंगे। तो ये सबसे ज़्यादा खाना है। तो इसके ऊपर अपना डाइट का फोकस ज़्यादा रहेगा। उसके पैरेलल आप सूप, सलाद ये सब खा सकते हैं, तो आपका कार्ब्स के ऊपर आपका कंट्रोल हो जाएगा। और जैसे आपने कार्ब्स के ऊपर कंट्रोल किया, आपका वजन तुरंत ही घटना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसकी शुरुआत करें कैसे? कुछ वो लोग बोलते हैं कि हम इसको डायरेक्टली स्टार्ट नहीं कर सकते, तो फर्स्ट फिफ्टीन डेज स्टार्टिंग ऐसे करना है कि आपको शाम को सिर्फ सूप लेना है, डिनर आपका स्किप कर देना है। डिनर स्किप नहीं बोल सकते क्योंकि आप सूप तो ले ही रहे हैं, तो सूप आपको पेट भर के लेना है। दो बाउल, तीन बाउल, चार बाउल कोई भी सूप ले सकते हैं सिवाय sweet corn. Sweet corn soup छोड़ के आप सब सूप पी सकते हैं। सूप में कोई भी शुगर, जैगरी ये कुछ मिक्स नहीं करना है। और इस तरह आप पेट भर के तीन, चार, पाँच बाउल तक आप सूप पीजिए। और फिर रात को अगर ज़्यादा थोड़ा भूख जैसा लगे तो दो गिलास, तीन गिलास पानी पीना है। इस तरह आपको इसको फॉलो करना है पंद्रह दिन तक। स्टार्टिंग के चार पाँच दिन आपको थोड़ा अनईजी फील होगा, लेकिन जैसे जैसे आपका ने दस पंद्रह दिन क्रॉस किए, ये आपकी सिस्टम इसमें यूज टू हो जाएगी। ये करने के बाद सेकंड फिफ्टीन डेज में आपको लंच के ऊपर जाना है कि लंच के अंदर आपको कार्ब्स बंद करने हैं। तो यहाँ आपका जो भी दाल, रोटी, चावल है उसको बंद करना है और वहाँ आपको फ्रूट, सूप, सलाद और बटर मिल्क लेनी है। ये करने के साथ आपको हर डे वन से आपको टू टाइम हर्बल टी लेनी, जो KT DIET है, ये केटी मीन्स कायाकल्प हर्बल टी है। ये हर्बल टी आपको डे वन से दो टाइम लेनी है, सुबह और शाम को चार बजे। इस चार पाँच के बीच में एक टाइम ले लीजिए, या रात को अगर आप लेते हैं आठ एक बजे तो भी चल सकता है। तो लेकिन दिन में दो बार लेनी है, एक सुबह और एक शाम के। तो इस तरह दो टाइम आपको हर्बल टी लेनी है। अगर जो डायबिटीज़ पेशेंट है तो उनको जैगरी ऐड नहीं करना है, बाकी सबके लिए अलाउ है स्टार्टिंग में। तो ये हर्बल टी की पूरा रेसिपी उसके प्रोडक्ट का जो है स्टिकर उसके ऊपर है, तो उस तरह आप हर्बल टी लेना है। इसमें कोई मिलावट नहीं है, सिर्फ पानी में बॉईल करके ये जैसे ग्रीन टी वैसे ही आपको टेस्ट लगेगा। और ये इस तरह के हर्ब्स है कि आपके बॉडी के विटामिन्स मिनरल्स को कम नहीं होने देंगे और आपके बॉडी के फैट को इंटरनली क्लीन करेंगे। तो कायाकल्प इसके लिए एक संस्कृत वर्ड है कि आपकी काया पूरी चेंज हो जाएगी, इंटरनल क्लीनिंग हो जाएगी और कायाकल्प करके आपको नव जीवन प्राप्त होता है। अगर किसी को कायाकल्प बोले तो आप नव जीवन प्राप्त कर रहे हैं या आप पूरा चेंज हो जाएंगे, तो उसको बोलते हैं कायाकल्प के रिफ। आप पूरी सिस्टम इंटरनल क्लीन करके आपकी जो आप देख रहे हैं उसमें आपकी काया की पूरी काया पलट हो जाएगी। मीन्स कायाकल्प का एक मीनिंग होता है काया पलट हो जाए, तो ये पूरा काया पलट हो जाता है कि मीन्स सिस्टम में पूरा दिखेगा कि आपका WEIGHT LOSS किस तरह हो रहा है और विदाउट कोई साइड इफ़ेक्ट ये काम करेगा। फिर जैसे पंद्रह दिन के बाद आपने लंच में भी कार्ब्स कम कर दिए तो यहाँ एक महीना आपका ख़त्म हो जाएगा और यहाँ कम से कम आपका तीन से चार किलो वेट कम हो जाता है। सेकेंड मंथ में अगेन आपको फिफ्टीन डेज इसको थोड़ा कंटिन्यू करना है और हो सके तो लंच के अंदर कई लोग को रहता है कि पौवा ये सब खाते रहते हैं, तो ये पौवा, उपमा या कुछ डोसा, इडली जो आप नाश्ता करते हैं, गुजराती लोग खाखरा, चिवड़ा, गाठिया ये सब खाते हैं, तो वो आपको बंद करना है। कई लोग को सुबह की चाय पीने की आदत रहती है तो वो आप उसको कंटिन्यू रखिए, क्योंकि एकदम स्टार्टिंग में उसको बंद नहीं करना है, नहीं तो आपको हेडेक हो सकता है। तो उसको डे-, डेढ़ महीने तक वो चाय आप सुबह ले सकते हैं थोड़ी बहुत। और ये करने के बाद आपका सुबह का ब्रेकफास्ट में भी इसको थोड़ा कट ऑफ करना है। अ, जो आपका कार्ब्स आ रहा है, मीन्स मेन जो भी अनाज, दाल, चावल जो भी है वो कोई भी फॉर्म में आपके शरीर के अंदर नहीं जाएगा। आप सिर्फ सेकंड मंथ के फर्स्ट फिफ्टीन डेज ऑलमोस्ट आप फ्रूट, सूप, सलाद के ऊपर ही रहेंगे, तो पूरा सेकंड मंथ आपका इस तरह रहेगा। और उसमें आपको चार कप हर्बल टी लेनी सेकंड मंथ में, चार cup herbal tea, fruit, soup, salad, तो ये हो गया। उसके बाद आपका थर्ड मंथ स्टार्ट होता है। थर्ड मंथ में आपको हर्बल टी छः से आठ कप हर्बल टी डेली लेनी है और कोई भी एक के दो फ्रूट आप ले सकते हैं। तो ये फर्स्ट फिफ्टीन डेज रहेगा। थर्ड मंथ के सब फर्स्ट फिफ्टीन डेज आठ से आठ कप जितना आप हर्बल टी लीजिए और फिर दो फ्रूट। तो ये फर्स्ट फिफ्टीन डेज और last fifteen days twelve cup herbal tea लेनी फुल डे, और आपको और कुछ नहीं लेना है। ये लास्ट फिफ्टीन डेज रहेगा। तो इस तरह अगर आप तीन महीना ये डाइट प्लान को फॉलो करते हैं तो ये जो हर्बल टी के साथ हम जो करा रहे हैं, क्योंकि कई लोग को वो लगता है कि सिर्फ प्रोडक्ट देने के लिए हम ये वीडियो शेयर कर रहे हैं या इस तरह का डाइट प्लान बना रहे हैं, तो ये हर्बल टी इस तरह की प्रोडक्ट है कि ये आपके सिस्टम को इतना क्लीन करेगी कि आपकी इम्यूनिटी पावर को भी ये बढ़ाएगी।
और कई लोग को बोलता है कि इतना स्ट्रिक्ट करने के बाद हम, हमारे अंदर बहुत वीकनेस ना आ जाए। तो एक्चुअल कोई वीकनेस नहीं आती। हमने बहुत सारे लोगों को ये करवाया है, बहुत सारे लोग अभी भी कर रहे हैं। और जो जैन है उनको तो पता है कि उनके जो महाराज साहब है वो छः छः महीना सिर्फ पानी के ऊपर भी रह सकते हैं। तो आपको तो छः महीना तो नहीं बोला है, लेकिन अगर आप तीन महीना भी करते हो, जिनको मीन्स टारगेट बढ़ा है, अगर चालीस पचास किलो तक कम करना है तो उनको ये डाइट फॉलो और आगे करना रहेगा। लास्ट थ्री मंथ उनके और स्ट्रिक्ट हो सकते हैं। मीन्स यही लास्ट में सिर्फ हर्बल टी के ऊपर वो उनको रहना रहता है दो महीना तीन महीना और, तो उनका रिजल्ट आ सकता है ट्वेंटी थर्टी के जी तक वो लोग WEIGHT LOSS कर सकते हैं। और छः महीने में अगर आप एक्सरसाइज से अच्छा फोकस करें, एक्सरसाइज और डाइट के ऊपर, तो आप पचास किलो तक WEIGHT LOSS कम कर सकते हैं। जिनको एकदम ओबेज है, जो एकदम one thirty one forty kilo जी के लिए है, वन फिफ्टी के जी के है, तो उनके लिए फिर ये थोड़ा कंपलसरी जैसा होता है कि भी इनको ये करवा करा सकते हैं। तो ये डाइट प्लान इस तरह फॉलो करके आप WEIGHT LOSS कर सकते हैं। इसमें सिर्फ एक ही चीज़ है कि आपको आपका will power बढ़ाना है कि हाँ मेरे को WEIGHT LOSS करना है तो ही होगा। अगर हम एक्सक्यूज़ देते जाएंगे कि नहीं नहीं चक्कर आ रहा है, ये हो रहा है, तो ये होगा, क्योंकि स्टार्टिंग के फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ आपके इस तरह ही रहेंगे, आपको थोड़ा वीकनेस लग सकता है। तो क्योंकि सिस्टम को आप जो चाहिए वो दे नहीं रहे, और सिस्टम फिर कंफ्यूज होती है कि आपके अंदर जो कैलोरीज है उसको अभी वो यूज़ करने जा रही है, तो जो वो डिसीजन मेकिंग रहता है वही हेडेक में कन्वर्ट होता है, क्योंकि ब्रेन को कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाना पड़ेगा आपकी पूरी सिस्टम को चलाने के लिए। तो ये सबके साथ होता है, तो उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्योंकि अगर किसी को इस सिचुएशन में ले जाया जाए कि कंपलसरी आपको फास्टिंग करवाया जाए, तो कोई उसमें डेथ होने के चांसेस नहीं है। फर्स्ट टू थ्री मंथ में ऐसा कोई नहीं हो सकता है, क्योंकि हर पर्सन जिसके अंदर उसका वजन अगर सेवेंटी के जी के प्लस भी सिक्सटी से स्टार्ट अगर करे तो सिक्सटीन के जी के अंदर भी नॉर्मली थर्टी लीटर्स फैट रहता है। थर्टी लीटर फैट्स मीन्स अगर कोई बंदे को साठ दिन तक कुछ खाना ना दिया जाए तो भी वो सर्वाइव कर सकता है। तो हम तो जो फ्रूट ले रहे हैं उसमें तो हंड्रेड परसेंट विटामिन मिनरल्स है, तो आपको तो वो चांस ही नहीं है कि आपको इतनी वीकनेस आ जाए कि आपको कुछ हो जाए।
और जैसे मैंने जैन महाराज साहब का बताया कि सिक्सटी सिक्सटी डेज़ तक लोग पानी के ऊपर रह सकते हैं। ऐसे जैन में तो महीने महीने वाले तो बहुत है कि सिर्फ पानी के ऊपर रहते हैं, तो कुछ नहीं होता है। महीने में भी इतना करने के बाद भी उनका पंद्रह एक किलो ही कम होता है। तो ऐसा भी नहीं कि मैं एक महीना पानी के ऊपर रह गया तो इतना वेट कम हो जाए। तो उसमें क्या होता है कि आपके शरीर के विटामिन्स मिनरल्स भी डाउन हो जाते हैं, तो वो भी नहीं करना है, क्योंकि वो स्पिरिचुअली अलग होता है और हम इस तरह जो करते हैं उसमें हमारे विटामिन्स मिनरल्स को भी कंट्रोल में रखना ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको फ्रूट दिए जाते हैं स्टार्टिंग में, और फिर जो हर्ब्स है वो हर्ब्स के अंदर भी ये विटामिन्स मिनरल सब अवेलेबल है। तो आपके विटामिन्स मिनरल कहाँ भी आपकी बॉडी में से लॉस नहीं होने वाले और इसको एनहांस करेंगे। एक्चुअली आपकी पूरी सिस्टम को एनहांस करने का काम करेगी। और ये diet plan आपको सुनने में बहुत स्ट्रिक्ट लगेगा कि ये बहुत ही स्ट्रिक्ट है, और स्ट्रिक्ट है इसके लिए इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी है। और एक मैं चीज़ बता दूं कि लास्ट टू थ्री इयर्स पहले कुछ थाईलैंड के बच्चे, एक फुटबॉल टीम थी जो कहीं तो फंस गई थी, पूरे मड मीन्स बहुत बारिश थी और इस तरह बुरे फंस गए कि उनको पूरी दुनिया में से कोई हेल्प नहीं मिल रही थी। और ये छोटे बच्चे थे, ग्यारह बारह साल से लेके पंद्रह सोलह साल तक के। तो ये पूरी फुटबॉल टीम के I think पच्चीस तीस बच्चे थे और इस तरह दलदल में फंसे हुए थे एक गुफा के अंदर कि जहाँ लाइट भी नहीं जा सकती थी और सब बड़ी बड़ी कंट्री की मिलिट्रीज उनको बचाने में लगी थी, लेकिन वो जा नहीं पा रहे थे। और उनको जब भी निकाला गया तो एक महीने के बाद उनको निकाल सके वहाँ से। ये बच्चों के पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं था। स्टार्टिंग में उनके पास जो चॉकलेट ये सब रहेगी वो उन्होंने थोड़ा आठ दस दिन सर्वाइव किया। फिर उनके पास पीने का भी पानी नहीं था, वो लोग ने कीचड़ का पानी पिया है। तो भी एक महीने के बाद जब ये सब बच्चे निकले तो उसमें किसी की भी डेथ नहीं हुई थी। तो जब कभी सिचुएशन इस तरह की आ जाती है तो हमारी सिस्टम भी इस तरह है कि वो सर्वाइव कर सकती है। तो ये जो diet plan है वो उनके लिए ही है जो जिनको रिजल्ट फास्ट चाहिए और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट चाहिए, तो उनके लिए ही ये diet plan है। तो जिनको ये diet plan करना है वही इससे जुड़े रहे, और जिनको फास्ट रिजल्ट चाहिए उनको मैं गारंटी देता हूँ कि तीन महीने में आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आएगा आएगा आएगा। तो इस diet plan के साथ जुड़िए। और बहुत सारे लोग मेरे साथ जुड़े हुए पर्सनल में, इस ग्रुप में भी हम ओपन करते हैं जब भी diet plan रेगुलर बेस के ऊपर जाता है तो बहुत सारे स्टोरीज देखने को मिलते हैं कि मीन्स पहले की फ़ोटो, बाद की फ़ोटो, वेट दोनों जब हम देखते हैं तो बहुत सारे लोगों में ड्रास्टिकली चेंज देखने को मिल रहा है। तो ये diet plan आप फॉलो करके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट ले सकते हैं। तो I hope you आप सब भी इसमें जुड़े और अपनी कायाकल्प करें। Thank you.